हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल कुक विथ ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट ANISHA। आज मैं आपके लिए Republic Day special बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी लेके आई हूं, जो कि देखने में जितना सुंदर है, खाने में भी उतना ही टेस्टी और उतना ही दानेदार बनके रेडी हुआ है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ मैंने ले लिया है दो कप milk powder. ये स्किम्ड milk powder है, ये डेयरी वाइटनर नहीं है जिससे हम चाय बनाते हैं, वो ये नहीं है। तो इसमें मैंने डाल दिया है आधा कप घी। तो यहाँ पे मैंने मेल्टेड घी यूज़ किया है, तो आप भी मेल्टेड घी ही यूज करें, उससे मेजरमेंट परफेक्ट होता है। और इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, जिससे कि घी और जो milk powder है उसका अच्छा सा मोयन लग के तैयार हो जाए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि एकदम दानेदार हो गया है। तो इसको अब हम दबा के इस तरह से रख देंगे रेस्ट के लिए, जिससे कि अच्छी तरह से घी जो है वो milk powder में मिल जाए। तो यहाँ पे मैंने इसको छोड़ दिया है रेस्ट के लिए। तो अब हम कर लेते हैं आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक कप चीनी। दो कप हमने milk powder लिया था तो एक कप चीनी परफेक्ट होता है। और आधा कप इसमें मैंने डाल दिया है पानी। तो जो भी आप कप या कटोरी मेजरमेंट के लिए लें, उसी से आप सब कुछ मेजर कर सकते हैं। तो इस तरह से लो फ्लेम पे चीनी घुलने तक हमें अच्छी तरह से इसको चलाते हुए पका लेना है। तो अब आप देख सकते हैं कि चीनी जो है वो अच्छी तरह से घुल चुका है। तो अभी फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है और इसको हमें पकाना है जब तक कि ये चिपचिपा सा शहद के जैसा चाशनी इसका ना रेडी हो जाए। तो अभी ये रेडी नहीं हुआ था, तो हम थोड़ी देर और इसको पका लेंगे। तो इसके हमें एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस शहद के जैसा ही बनाना है। तो ये देखिए, यह चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसमें जो हमने milk powder रेडी किया था घी डाल के, वो थोड़ा-थोड़ा डालते जाएँगे और इसको हम मिक्स करते जाएँगे। और आप याद रखिएगा कि एक बार में हमें सारा milk powder नहीं डालना है और गैस को हमें अभी ऑफ ही रखना है। तो इस तरह से हम डालते जाएँगे और धीरे-धीरे इसको हम मिक्स करते जाएँगे, जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना आए। तो इस तरह से हमें मिलाते रहना है इसको अच्छी तरह से, जिससे कि ये एकदम से स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए, ये एकदम से स्मूथ हो चुका है, इसको हमने मिला लिया है अच्छी तरह से।
तो अब हम गैस को ऑन कर लेंगे। अभी हमारा गैस ऑफ था, अब हम इसे ऑन करके लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए इसको हमें पका लेना है। और आप देख सकते हैं कि एकदम सिल्की सिल्की लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये देखने में भी। तो इस तरह से हमें इसको चलाते जाना है। इसमें भी मैं डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। आप जो भी ड्राई फ्रूट चाहे तो डाल सकते हैं। यहाँ पे केवल मैंने इलायची का पाउडर डाला है और इससे यकीन मानिए इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और इसको हमें तब तक पकाना है जब तक ये कढ़ाई छोड़ने ना लगे। तो आप देख सकते हैं ये जो है धीरे धीरे कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो इसी तरह हमें इसे लो फ्लेम पर ही पकाते रहना है। तो आप देखिए अभी जो है ये पूरी तरह से सिमट रहा है। तो अब हम इसको चेक कर लेंगे कि ये परफेक्ट हुआ है कि नहीं, जो मिठाई हम बनाना चाहते हैं या बर्फ़ी भी आप बनाना चाहते हैं। तो ये देखिए ये इस तरह से गोला बन रहा है, चिपक नहीं रहा है। इसका मतलब हमारा डो परफेक्ट है। तो अभी गैस को मैं कर दूंगी ऑफ और इसको हम एक थाली में निकाल लेंगे जिससे कि ये ओवर कुक ना हो। तो यहाँ पे मैंने इसको एक थाली में निकाल लिया है और इसको मैं तीन पार्ट में डिवाइड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने तीन पार्ट में इसको इस तरह से डिवाइड कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको डिवाइड कर लिया है। तो अब एक पार्ट में मैं डाल रही हूँ केसरिया कलर, क्योंकि इसे मैं Republic Day के लिए बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। आप बिना फूड कलर के भी इसको बना सकते हैं, उससे खाने में स्वाद में कोई अंतर नहीं होता है। और दूसरी तरफ मैंने डाल दिया है ग्रीन फूड कलर। और अब जो ऑरेंज वाला है इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और ये जब गर्म रहे हल्का तभी आप करें, नहीं तो फिर ये सूख जाता है। तो आप देखिए इस तरह से ये गर्म था तो मैंने इसको चॉपिंग बोर्ड पे निकाल लिया है जिससे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से जो है मिक्स हो चुका है। तो अब मैं उसको साइड में करके ग्रीन कलर को भी इसी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो इसको भी, और हल्का गर्म है तो आराम से हम मुझे करना है इसको। तो ये देखिए ग्रीन कलर का भी रेडी हो चुका है। तो अब इसमें से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इस तरह से, और इस तरह से मैं इसको सिलेंडर, सिलेंड्रिकल जो शेप है वो दे रही हूँ। आप जो भी शेप आपको पसंद हो आप दे सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको इस तरह से बना रही हूँ और बहुत ही आसानी से आप देखिए ये बनके और बहुत ही स्मूथ रेडी हो जाता है। तो इस तरह से ग्रीन कलर का मैंने पूरा रेडी कर लिया है बना के। अब ऑरेंज कलर का भी हम इसी तरह बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेना है हमें और इस तरह से इसको बना के और आप थाली में या फिर चॉपिंग बोर्ड पे इसको स्मूथ कर लीजिए। तो ये देखिए ये भी कितने आसानी से बन के रेडी हो गया है। तो ऑरेंज कलर का भी हमारा रेडी हो चुका है। तो अब इसी तरह से जो हमारा वाइट वाला है उसको भी हम बना के रेडी कर लेंगे। तो इसका भी इसी तरह से आप पोर्शन लीजिए और इस तरह से बना लेना है हाथ पे या जिस जैसे भी आपको आसानी लगे थाली पे, चॉपिंग बोर्ड पे आप इसको इस तरह से बना सकते हैं, जिससे कि ये एकदम से स्मूथ हो जाए। बस इतना ही हमें करना है। तो ये देखिए इस तरह से कितना स्मूथ बन के ये रेडी हुआ है। तो वाइट वाला भी हमारा रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट जो हमारा मिठाई है वो रेडी हुआ है। तो इसको अब मैं प्लेट कर लेती हूँ। तो ऊपर की तरफ मैंने केसरिया कलर लगा दिया है, बीच में वाइट लगाया है और नीचे अब मैं ग्रीन लगा रही हूँ इस तरह से। आप जैसा भी चाहें उस तरह से आप सजा सकते हैं। मैं ये Republic Day के लिए बना रही हूँ तो मैं इसको इस तरह से फ्लैग के रूप में सजा रही हूँ। आप अपने हिसाब से जो भी आपको पसंद हो वैसे आप सजा सकते हो। और बीच में यहाँ पे मैंने डाल दिया है अशोक चक्र बना के, एक माउंट बोर्ड पे मैंने बनाया था। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना एकदम हमारे जो फ्लैग है हमारे देश का बिल्कुल वैसा ही। और यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी भी ये बन के रेडी हुआ है। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं कितना दानेदार बन के ये रेडी हुआ है और इसको बनाना कितना आसान है, बहुत ही आसानी से बन के ये रेडी हो जाता है। तो इस Republic Day पे आप भी ज़रूर इसको बनाएं। मेरी रेसिपी को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, जय हिंद, जय भारत।